आज की मेरी वीडियो है परस्टनल रैंकिंग टेस्ट पर परस्टनल रैंकिंग के क्वेस्टन्स आपको तक्रीबान आलमस्ट जो भी आईक्यू का पेपर होगा उसके अंदर आपको फेस करने पड़ेंगे इंदर मिलेंगे परस्टनल रैंकिंग ज्यादातर प्वेस्टन आज के अंदर मिलेंगे अफपीसी के एग्जायम पेपीसी यून्रस्टी के इंट्री टेस्ट इन में आपको यह बहुत ज्यादा मिलेंगे तो इस वीडियो के अंदर हम detail में देखेंगे कि personal ranking questions को आपने किस तरह solve करना है और इसकी क्या क्या techniques है अब बारी बारी इन questions को हम देखेंगे किस तरह हम इनको solve करेंगे question number one देखें अब रजा rank 9th कितनो रजा का कौन सा rank है 9th from the top, top side से उसका number 9th है and 38 from the bottom in class अब एक class के basically students हैं यह सारे तो इसमें वो बता रहा है कि रजा एक student है उसका top side से number 9th है और bottom side से 38 है how many students are there in the class देखें इसको किस तरह solve किया है 8 क्योंकि उसका 9th number था top side से अब आपने 9th count नहीं करना क्यों क्यों क्योंकि 8 एक तो वो खुद है it means कि आपके 8 student पहले होंगे उससे 8 plus 1 9 हो गया plus उसका bottom side से कितना number था 38 तो it means कि 38 भी आपने नहीं लेना 37 लेना है क्योंकि 38 तो उसका अपना number 8 plus 1 plus 37 तो यह आएगा 46 उसका best answer है 46 B question number 2 देखें in a row of 21 girls when mariam was shifted by 4 places towards the right she became 12 from the left end what was her earlier position from the right end of the row means कि उसकी पहले कौन सी position थी right side से row के तो इसमें देखें हमने 21 girls ले ली वो कहता है कि 4 places shift करवाना है 12 number पे अगर mariam का हम लाते हैं left end से four places पे shift करेंगे तो पहले उसकी कौन सी position बनेगी eight अब देखें eight side आपकी left end side बनती है और यहां से चार places right side पे आपने उसको move करवाना है इस question के मताबे भी four places towards the right और 12 from the left अब अगर चार places left side से हम उसको move करवाते हैं तो बारवे पे आएगी लेकिन यह बारवे बाना left side से बनेगा तो अब इसकी पहले position कौन सी थी right side पे तो इसका eight से भी आपने eight को ही count करना है पहले तो आठवे नंबर पे दिए ना one two three four five six seven eight इसके fourteen digit आपका आठवे नंबर पे था earlier position उसकी fourteen की तो इसका best answer है fourteen question number three देगे in a row of trees one tree is fifth from ether end of the row आप कहते है कि द्रखतों की पूरी एक line है उस line में एक द्रखत पांचवे नंबर पे है जो के सबसे end of the row वाली साइड पे आखर पे है how many trees are there in the row तो यह देखे four plus four plus four is equal to nine मलब के total द्रखत हमने find out करने है fifth वो खुद है पांचवे नंबर पे खुद है इसके चार इससे पहले होंगे और चार ही इसके बाद होंगे ता इसका answer होगा बी नाइन question number four को देखे इन लाइन जन्नत हुसायन स्टेंथ फ्रॉंट फ्रॉंट वाइल मोतसे बिस 25th from behind and Khatija is just in the middle of two if there be 50 persons in the line what position does Khatija आप को पाई from the front total row में देखे लोग कितने है 50 जन्नत हुसायन का दसवा number है और मोतसेब का है 25th number जब दोनों को जमा करेंगे तो यह बनेगा 35 पचास में से 35 के 15 बचा आप Khatija कहता है कि middle of the 15 आप इट मेंज के खतीजा दोनों के middle में हैं तो इसका number बनेगा 8 क्योंकि 7.5 middle बनता है इसका तो इसका हम 8 consider करेंगे मालब 25th मोतसिब से पीछे वाली साइड बे तो इससे क्या शो होगा कि मेंज के 25 से पहले आएगी तो 10 प्लस 8 अगर हम करेंगे तो यह बनेगा 18 तो इसका बेस्ट दोगा प्लस 49 में से एक को निकाल दे तो 48 बजे और उस बॉटम वाली साइड से 48 नंबर पे और तॉप साइड से 15 नंबर पे तो इनको जब जमा करेंगे तो यह बनेगा total 64 तो इसका बेस्ट आंसर है 64 question no.6 को देखें कहता है साकिब रेंक 7th from the top and 28 from the bottom in a class how many student in their class 17 top side से है और 28 bottom side से 17 come 16 plus 6 plus 1 आपका 7th होगे एक वो खुद है plus 28 में भी खुद इंक्लूड़ीड है तो एक को मैनस करेंगे 27 बन जाएगा इसका बेस्ट आसर है 34 hey there subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates